अस्लाम लेकुम, अस्लाम वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टिट्यूर्ट से आपको कंप्यूटर अप्लिकेशन लिच और इन वीडियो के लेक्चर्स प्राहम किये जा रहे हैं लेक्चर्से मुतलिक किसी भी किसम की मालूमात लेने के लिए हमसे राप्ता करें पॉन नमबर 0515780562 मुबाइल नमबर 03125122001 लेक्चर की वीडियो शुरू करने से पहले मैं उन लोगों से मुखात्ते हूं जिनों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब में किया चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन को प्रेस करें आज आप तक लेटिस्ट अपडेट पॉन्ट सकें शुक्रिया बिस्मिल्लाहिरुर्रह्मानिर्रहीम अस्सलामुलेकूम मैं हूँ अब्दुल्ला खालिद और आज हम कंप्यूटर कोर्स के सिलसले की क्लास में मौजूद है जौस बेसिक शॉर्ट कमांड्स हमारी जारी थी आज उसकी क्लास नंबर 4 है और आज हम नियू कीज सीखेंगे जौस करने कीज कुमांड्स हो मैं जय है जो है जौसपलस एच टू ओपन जॉव है इकसेश कीज को हम एकसेश कर सकते हैं ज्यास प्लस एच से येเขीज हमारे तब काम आती हैं ज्यादा तर जब हम किसी भी सॉफ्टवियर का स्क्रिप्स उनके स्क्रिप्स इंस्तॉल करते है उनको यूज करने की जो तमाम शॉट कीज हैं वो हमें जॉज की help access के अंदर मिलती हैं जॉज प्लस h करते हैं और आप एंडाउन की मदद से यहां पे हम देख लेते हैं कि कौन कौन सी कीज इस वकत मौझूद है देखें यहां पे हमें इसके जैनरल यूज की भी कुछ कमार्ड यह बता रहा है लेकिन जब हम जॉज की स्क्रिप्ट्स भी या किसी भी सॉफ्ट्वेर की स्क्रिप्ट्स इंस्टॉल करेंगे तब भी यह हमें उस प्रोग्राम के अंदर जॉज प्लस h करने से इसकी help open करने स से हमें access keys बताएगा हमारी next key है जॉज प्लस डब्ल्यू जैसे जॉज की help को access किया था हमने इसी तरह windows की help को भी हम जॉज प्लस डब्ल्यू से access कर सकते हैं हम जॉज प्लस डब्ल्यू प्रेस करते हैं following our useful windows keyboard commands to access an application menu bar press alt to open the start menu press ctrl escape or the windows key for windows help press f1 to exit an application press alt f4 to cycle between the taskbar start button and desktop press ctrl escape escape and then press tab to cycle between the three menu देखें कि इसने हमें सारी access keys इसने read out करना शुरू कर दी हैं windows की जैसे ही हमने जॉज प्लस डब्ल्यू प्रेस किया और हम इनको up and down arrows की मदद से भी read कर सकते हैं हमारी next आज की command जो है वो है कि हम jaws की जो speed है उसको permanently यानि मुस्तकिल तोर पर कैसे कम और ज्यादा कर सकते हैं इसकी मुस्तकिल तोर पर permanently इसकी speed को तेज करने के लिए हमें alt windows control यानि alt plus control plus windows plus page up का इस्तमाल करना होगा मैंने कीज प्रेस कर ली हैं अब मैं एक एक मरतबा page up को प्रेस करूँगा faster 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 इस सारे process में आपने control alt और windows के button को नहीं छोड़ना आप पेज अप वाले button को आप छोड़ सकते हैं लेकिन बाकी कीज को आपको hold करना पड़ेगा जब तक आपने speed इसकी आप यहां down करनी है देखें के jaws की speed हमारी इस वकत हमारी इस वकत jaws की speed काफी तेज हो चुकी है यह permanent speed है हम कुछ भी use करेंगे jaws की speed कम नहीं होगी अब इसी speed को अगर हम permanently decrease करना चाहें मुस्तकिल तोर पर कम करना चाहें तो फिर हमें control plus alt plus windows plus page down का इस्तमाल करना होगा करते हैं और speed को नीचे लाते हैं देखें के हमारी jaws की speed जो है नीचे आ चुकी है इस तरीके से हम jaws की speed को permanently increase और permanently decrease कर सकते हैं तो यह थी आज की हमारी class इन्शाला next class में आपसे मुलाकात होगी तब तक के लिए अपनी दौाओं में याद रखें अल्ला हाफिस ठाफिस झाल झाल झाल